हाई, गुड बॉर्णिंग, कैसे हो बच्चो आप? ओके, सब अच्छे हैं न, ठीक है, वेरी गूस्ट, तो बच्चो मैं कोन हूँ? कोन हूँ? मैं आपको हिंदी पढ़ाती हूँ, तो मेरा नाम क्या है बच्चो? मेरा नाम मैथिली डीचर है और मैं आपको हिंदी पढ़ाने वाली हूँ जैसे पिछले साल भी मैंने हिंदी आपको पढ़ाई थी ना तो इस साल भी मैं आपको हिंदी पढ़ाने वाली हूँ और आप घर में अच्छी तरह से अभ्यास करना है जैसे जैसे हमारे वीडियो आते हैं आप उन्हों उन्हें देखकर आपको अफ्यास करना है ठीक है तो बच्चों बाहर जाते समय आप मास्क लगाना है हाथों पर साइनिटाइजर लगाना है और घर के बाहर न निकलना है तो आप अपना अच्छी तरह से खयाल रखना है हम आपको हर रोज आपके साथ बोलेंगे देखेंगे जैसे हमारा अभी live classes भी शुरू है जैसे आप हमें हर रोज देख सकते हो और हम आपको देख सकते हैं बच्चों आपको भी बहुत इच्छा होगी कि स्कूल आना है पढ़ना है लेकिन क्या करना है ये जो कोविड का जो क हमारी हमारे पूरे देश पे आई है पूरे बॉर्ट पे आई है तो हमें इसे बचने के लिए हम अच्छी तरह से स्वस्त रहने के लिए हमें घर पर रहना बहुत ज़रूरी है तो हमें क्या करना चाहिए कि ठीक है स्कूल हम नहीं आते तो क्या हुआ हम आपको हर रोज मोबा कारी चाहिए या कोई सवाल का जवाब नहीं आता है कोई लेसर आपको समझ में नहीं आता है तो आप हमें बता सकते हैं बोल सकते हैं ना तो बच्चों अभी आप CBAC क्लास में हो CBSE का सिल्याबस आपको इस साल से शुरू हो गया है तो पहले मैं आपको सबको बदाई देने आचाती हूँ कि आप CBSE स्कूल के एक स्टुडन्ट हो तो बहुत अच्छा है बच्चो की CBSE हमारे पढ़ने के लिए जो टेक्सबुक है वो आपको पढ़ने के लिए आये है तो इस पाठे पुस्तक से हमें बहुत सारी जानकारी मिलने वाली है बच्चो तो बच्चो यहाँ देखो यह क्या है यह आपकी दो टेक्सबुक है रिमजीम ये रिमजीम नाम की एक और एक टेक्सबुक है तो जैसे जैसे बचों मैं आपको पाट पढ़ाती हूँ वैसे वैसे आपको क्या करना है वो पाट पढ़ना है और उसके प्रश्ण और उत्तर मैं जैसे बोलती हूँ वैसे आपको भी पढ़ना है ठीक है पढ़ना है लिखना है, समझ में नहीं आता, तो फिर से बोलना है, मैं आपको समझाती हूँ, जब तक आपको समझ में नहीं आता, मैं आपको वो पाठ समझाती हूँ, प्रश्ण और उत्तर भी समझाती हूँ, तो बच्चों यहां देखो, यह हमारी नहीं पाठ्य पुस्तक है, यह जो क ये एक QR code है, जैसे हम आपसे मिलने का एक माध्यम क्या है? मोबाइल है, और मोबाइल तुरू हम आपको मिल सकते हैं, जैसे कि आप पहले क्या करते थे? स्कूल में आते थे, हम आपको स्कूल में बैठकर पढ़ाते थे, सिखाते थे, लेकिन अभी ये नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता बचो? क्योंकि ये COVID-19 जो आया है, इसलिए घर से बाहर पढ़ना बहुत मुश्किल हो गया है, और हमारे जान बचाना बहुत मुश्किल हो गया है, तो COVID-19 का संसर्ग हमें ना हो, और इसलिए हम यहां मोबाइल द्वारे हम पढ़ाई कर सकते हैं, और हम तो, मैं एक टीचर हूँ, आपको मैं पढ़ा सकती हूँ, लेकिन यहां तुमारे हाथ में जो मोबाइल है, उसे भी आप पढ़ाई कर सकते हो, तो यहां क्या है, एक यहां देखो, आपके मोबाइल पर यहां बहुत सारे फंक्शन्स आते हैं, फंक्शन्स आते हैं तो आप यहां प्ले स्टोर पर जाना है, प्ले स्टोर पर जाने के बाद QR कोड, scanner type करके आप क्या करना है install करना है install करने के बाद आपको यहां पर install होने के बाद एक scanner आता है और वो scanner यहां देखो ऐसे ही चिन्न होते हैं ना बच्छो हर हर lesson में यह एक code है एक scanner है तो आपका mobile इस पर रखकर scan होता है scan होने के बाद एक link आती है और वो link आप open करना है open करने के बाद आपको जो भी कोई यहां एक part है या कभी थाहे आपको आपके mobile पर वो open होती है और आपको पढ़ाई में आसन हो जाता है, जैसे कि आप पढ़ सकते है या सून सकते है, ऐसा भी हो सकता है, तो बचो यह जानकरी मैं आपको देने वाल आज दे रहे हूँ तो आप इस तरह से अभ्यास कर सकते हो अगर बेटे-बेटे हम पढ़ाई कर सकते है और बहुत अच्छे तरह से हम पढ़ाई करेंगे ठीके, तो बच्चो मैं आपको 5th Standard में Hindi पढ़ाने वाली हूँ मेरा नाम है मैं इतिली टीचर ठीके, आपको पता यह है बच्चो ओके, ठीके तो यह मेरा introduction था ओके, तो मैं कल से आपको ओनलाइन क्लास लेने वाली हूँ ठीके, ठेंक यू बई बच्चो, बई